किसान भाइयों नमस्कार, मैं Ram Babu Singh अपने ramfarming चैनल में प्रेम पूर्वक स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज के वीडियो में चर्चा करने वाले हैं ऐसी कौन सी फसल है जो मई के महीने में लगा करके आने वाले चार से छह महीने तक इससे उत्पादन लिया जा सकता है और मोटी कमाई किया जा सकता है। इससे पहले किसान भाइयों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि इस तरह की वीडियो, इस तरह की जानकारी जब भी मैं लेके आऊं तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचे। किसान भाइयों, फसलें लगाने से पहले खेत की खूब अच्छी से तैयारी कर लेनी चाहिए। इसके लिए हमें खेत की गहरी जुताई करनी चाहिए। जैसा कि अभी मई महीने का पहला सप्ताह है, खेतों पे इस समय तेज धूप पड़ती है। गहरी जुताई करने के बाद पाँच से सात दिनों के लिए खेत को धूप लगने के लिए छोड़ देना चाहिए। किसान भाइयों, इससे होगा ये कि खेतों में जितना हानिकारक कीटें, निमेटोड, फंगस जनित रोग तथा खरपतवार की जड़ें या गांठें सभी तेज धूप एवं गर्म हवा के लगने से स्वतः ही नष्ट हो जाएंगे तथा फसलों को नुकसान कम से कम पहुंच पाएगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि खेत की तैयारी के समय यानी फसल की बुआई से पहले खेतों में देसी खाद जरूर डालनी चाहिए। देसी खाद के रूप में सबसे बढ़िया सरी हुई गोबर की खाद तकरीबन तीन से चार ट्रॉली अवश्य डालनी चाहिए। साथ में रासायनिक उर्वरक बेसल डोज के रूप में डीएपी, पोटास, यूरिया जरूर डालना चाहिए। सब्जी फसल की खेती में खासकर निमेटोड की काफी समस्या देखने को मिलता है। अगर आपके खेतों में भी निमेटोड की समस्या रहती है तो रासायनिक उर्वरक का बेसल डोज के साथ साथ कार्टप हाइड्रोक्लोराइड चार प्रतिशत जी साढ़े सात से दस के जी प्रति एकड़ या तो कार्बोफ्यूरान तीन प्रतिशत सी जी तीन से पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से खेतों में डालना चाहिए। इससे निमेटोड का नियंत्रण किया जा सकता है। किसान भाइयों, खेतों की तैयारी करने के बाद अब बात आती है इस टाइम पे कौन सी फसल लगानी चाहिए जिससे अपने को अधिक से अधिक प्रॉफिट मिल सके। तो किसान भाइयों, आप पहले नंबर पे अदरक की फसल लगा सकते हैं। इसको लगाने के लिए बेड मेथड यानी बेड विधि का प्रयोग करना चाहिए ताकि जल भराव की समस्या न होने पाए। जल भराव होने से इसमें कंद गलन की समस्या बढ़ जाती है। किसान भाइयों, अगर ड्रिप लगाकर अदरक की खेती की जाए तो ये बहुत ही अच्छा होता है। किसान भाइयों, अदरक के बीज की बात किया जाए तो आप अपने नज़दीकी मंडी या बाजार से संपर्क करके अच्छी बीज देखकर खरीद सकते हैं। बीजों की रोपाई की बात किया जाए तो अदरक के बड़े गांठों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर या काटकर तैयार कर लेना चाहिए। इसके बाद तैयार किए गए बेड के ऊपर लगाना चाहिए। बीजों को लगाने के लिए अंतर की बात किया जाए तो दो गांठों के बीच आधा फीट की दूरी तथा बेड के ऊपर दो कतारों के बीच की दूरी तकरीबन एक फीट रखा जाना चाहिए। बीज को बेड पे लगाने से पहले उपचारित जरूर कर लेना चाहिए। किसान भाइयों, अदरक की खेती की संपूर्ण जानकारी वाली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे रखा हूं, वहां पे आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं दूसरे नंबर की सब्जी फसल की, जिसको मई महीने में लगाकर ताबड़तोड़ उपज तथा भारी कमाई किया जा सकता है। किसान भाइयों, वह फसल कोई और नहीं, वह है बैगन की खेती, जो आपको आने वाले कुछ ही महीनों में अच्छी कमाई दे सकती है। इस फसल को आप मई के पूरे महीने कभी भी लगा सकते हैं। अगर नर्सरी तैयार हो तो अभी लगा सकते हैं और अगर नर्सरी तैयार न हो जल्द नर्सरी लगाया जा सकता है, ताकि 20 से 25 दिनों के अंदर नर्सरी तैयार होने के बाद भी आप बैगन का फसल लगा सकते हैं। किसान भाइयों, इस समय यानी मई महीने में लगाई गई बैगन जब 55 से 60 दिनों बाद हार्वेस्ट होती है, तब मार्केट में इसके भाव काफी उछाल पे होता है, जो पूरे साल में सबसे अच्छा कीमत मिलता है। किसान भाइयों, बैगन की उत्पादन की बात किया जाए तो बैगन का मात्र एक पौधा तकरीबन 80 से 100 किलोग्राम तक का उत्पादन दे सकता है, बशर्ते कि इसकी सही तरीके से देखभाल किया जाए तो। किसान भाइयों, इस फसल में सबसे अच्छी बात यह है कि यह एक लंबे समय की सब्जी फसल है, जो एक से डेढ़ साल तक बैंगन निकलता रहता है, परंतु इसमें कीटों का प्रबंधन भी अच्छे तरीके से करना होता है। बैंगन में फल छेदक तथा तना छेदक कीटों का प्रकोप काफी अधिक देखा जाता है, जिसको कंट्रोल करने के लिए अच्छी क्वालिटी का कीटनाशक का समय-समय पर छिड़काव करना जरूरी होता है। फल छेदक के जो इलियां होती है वह अंदर घुसे होते हैं। इसके लिए इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच प्रतिशत एस जी सौ ग्राम प्रति एकड़ या डेलीगेट यानी स्पाइनेटोरम ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत एस सी दशमलव नौ एम एल प्रति लीटर पानी में मिला करके सप्ताह दस दिन पर छिड़काव किया जा सकता है। किसान भाइयों, तना छेदक एवं फल छेदक कीटों का अगर शुरू के 20 से 25 दिनों तक नियंत्रण कर लिया जाए तो समझिए बैगन सब्जी फसल का अच्छी उपज तथा ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट लिया जा सकता है। किसान भाइयों, इस फसल को आप क्यारियों में अथवा मेरों पर लगा सकते हैं, परंतु इसका अच्छा उपज के लिए हो सके तो इसे बेड पे मल्चिंग का प्रयोग करके लगाया जाए तो बेहतर उपज देती है। किसान भाइयों, पौधे के अंतर की बात किया जाए तो कतार से कतार की दूरी तीन से चार फीट तथा पौधे से पौधे की दूरी डेढ़ से दो फीट रखनी चाहिए होता है। किसान भाइयों, उन्नत किस्मों की बात किया जाए तो सबसे बेहतर तो ये होगा कि आप अपने एरिया के हिसाब से किस्मों का चयन करें। अगर आपके क्षेत्रों में लंबे बैगन की किस्में का ज़्यादा मांग है तो वही चुनाव कीजिए। अगर बड़े एवं गोलाकार बैंगन किस्मों का या फिर छोटे आकार के बैंगन का मांग हो तो वो लगाया जा सकता है। इसका बीज अपने नज़दीकी एग्रो सेंटर से संपर्क एवं सलाह से लिया जा सकता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं तीसरे नंबर की सब्जी फसल की, जिसको मई महीने में लगाकर काफी अच्छी कमाई की जा सकती है। किसान भाइयों, मई के महीने में घिया का फसल लगाकर एकड़ के तकरीबन दो से तीन लाख तक की कमाई कर सकते हैं। घिया की खेती जमीन पर भी की जाती है, परंतु मचान विधि से घिया की क्वालिटी तथा प्रोडक्शन दोनों ही काफी अच्छी होती है। साथ ही बारिश में घिया को हार्वेस्ट करने के दौरान कोई परेशानी नहीं होती, कोई विषैले जंतु आदि से भी असुरक्षा का कोई भय नहीं रहता है। इसके साथ साथ कीटों एवं रोगों का भी प्रकोप बहुत कम देखने को मिलता है। किसान भाइयों, खेत की तैयारी देसी खाद देकर करने के बाद घिया की बुआई के लिए खेतों में धुरा बनाकर करनी चाहिए। दो धुरों के बीच की दूरी छह से आठ फीट रखा जा सकता है। हर धुरा के ऊपर घिया का बीज लगाना चाहिए। बीज के अंकुरण के बाद जब पौधे तकरीबन दो तीन पत्तियों का हो जाने पर बांस आदि के उपयोग करके मंडप यानी मचान बना लेना चाहिए। किसान भाइयों, उन्नत बीज की बात किया जाए तो वीएनआर कंपनी का हरुना, महिको का माही नंबर आठ, वीएनआर कंपनी का सरिता, ईस्ट वेस्ट कंपनी का अनमोल, सिजेंटा कंपनी का सजीली उन्नत किस्मों का आप चयन कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप इन तीनों फसलों को मई के महीने में लगाते हैं तो इससे आप अच्छी उपज एवं ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट ले सकते हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें तथा अन्य किसानों तक शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। धन्यवाद।